हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आपका अपने YouTube channel law with twins में स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम एक नया एक नया सब्जेक्ट शुरू करेंगे जिसका नाम है property law. और property law में हमने transfer of property act 1882 को अच्छे से कवर करना है, जिसमें हम आज इंट्रोडक्शन देखेंगे और इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है ये देखेंगे और साथ में इस एक्ट की स्कोप को भी जान लेंगे, इस एक्ट की स्कोप क्या क्या है। तो आइए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों अगर मैं इस act transfer of property act 1882 की बात करूं तो मेरे दोस्तों ये एक्ट बेसिकली 1 जुलाई 1882 में इनेक्ट हुआ था, कमेंस हुआ था। इस एक्ट की शुरुआत 1 जुलाई 1882 को करी गई थी। बच्चों जैसा कि नाम ही बता रहा है transfer of property, मतलब ये एक्ट कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र से डील करता है। ये एक्ट कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र से डील करता है। अब बच्चों प्रॉपर्टी जो होती है वो मूवेबल भी होती है, है ना, प्रॉपर्टी चल संपत्ति भी होती है और प्रॉपर्टी जो है वो इमूवेबल भी होती है। मतलब प्रॉपर्टी जो है वो अचल संपत्ति भी होती है, अचल चल संपत्ति में आ जाती है, जैसे हमारी जो क्रॉप्स हो गई जिसका हम मूव कर सकें, हमारे एप्पल्स हो गए, हमारी गुड्स होगी, बेसिकली गुड्स होगी। और अचल संपत्ति में आती है जैसे हमारी लैंड हो गया, हमारा जो है कोई बिल्डिंग हो गई, हमारा घर हो गया, हमारा कोई टिम्बर हो गया, तो यह इमूवेबल में आता है। तो बच्चों जो transfer of property act है ये किस प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र से डील करता है। ट्रांसफ़र का मतलब तो आपको पता है, ट्रांसफ़र मतलब जब हम एक चीज़ को दूसरे, एक चीज़ को एक स्थान से दूसरे स्थान में देते हैं, मतलब एक पर्सन से दूसरे पर्सन में देते हैं, तो ट्रांसफ़र तो ये हो गया। पर किस प्रॉपर्टी से ये एक्ट डील करता है, तो transfer of property act deals with the transfer of basically immovable property. मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर जनरली देखा जाए, जनरली वर्ड में यूज़ कर रहा हूँ साथ में, मैं स्पेसिफिकली वर्ड यूज़ कर रहा हूँ साथ में, जनरली देखा जाए तो transfer of property deals with the transfer of immovable property. However कुछ एक सेक्शंस ऐसे हैं जो ट्रांसफ़र ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी से भी डील करते हैं। हमारे transfer of property act के सेक्शन 5 से लेकर 37 तक ये मूवेबल इमूवेबल दोनों के साथ डील करते हैं। हमारा जो है provision regarding the gift, provision regarding the exchange, और भी कुछ प्रोविज़न है जो दोनों के साथ डील करते हैं, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो चाहे वो इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, लेकिन मैक्सिमम जो प्रोविजंस है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी से ही डील करते हैं। तो बच्चों basically what is transfer of property act? Transfer of property act is an act which is passed for regulating the laws, for providing the laws regarding the transfer of property, regarding the transfer of property among living person, among living person. बात को ध्यान से समझने की कोशिश करनी है। अभी तक मैंने आपको कुछ नहीं बताया, अभी तक जनरल सी मैंने बात बताई कि transfer of property, जैसा कि नाम ही बता रहा है कि कहीं ना कहीं ये प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र से डील करता है, और प्रॉपर्टी मूवेबल भी हो सकती है, इमूवेबल भी हो सकती है। और ये जो एक्ट है ये बेसिकली इमूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र से डील करता है। हाउएवर कुछ प्रोविजंस हमारे मूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र से भी डील करते हैं इस एक्ट के, और ये एक्ट 1 जुलाई 1882 को कमेंसमेंट में आ गया था। अभी जनरल हमने इतनी बात पढ़ी, अब आगे मेन पॉइंट आ रहा है, ध्यान से समझने की कोशिश करनी है मैं क्या बोलना चाहता हूँ। Transfer of property act जो है it deals with the transfer of property among the living person, among the living, that is very very important term. इसको बोलते हैं transfer inter vivos, transfer inter vivos. Transfer inter vivos का मतलब होता है transfer among the living person. तो बच्चों मैं क्या बोलना चाहता हूँ कि जो TPA है वो transfer among the living person से डील करता है। अब देखो, अगर बात की जाती है ट्रांसफ़र की, तो ट्रांसफ़र दो प्रकार का हो सकता है, एक तो लिविंग पर्सन के बीच, एक तो लिविंग पर्सन के बीच हो सकता है, एक between dead person and living person के बीच, है ना। दो प्रकार का ट्रांसफर होता है, मैं आपको एग्जांपल दूंगा। एक तो ट्रांसफ़र हो सकता है दो लिविंग लोगों के बीच, मैं जीवित हूँ, आप जीवित हैं, मैंने आपको अपनी प्रॉपर्टी सेल कर दी, gift कर दी, mortgage कर दी, lease कर दी, हम दोनों जीवित हैं, ये ट्रांसफ़र अमंग लिविंग पर्सन है। एक क्या हुआ, मान लो मेरी प्रॉपर्टी है, मैंने प्रॉपर्टी की वसीयत बनाई, विल बनाई और मैं मर गया। अब जब मैं मर गया तो मेरी प्रॉपर्टी की जो प्रॉपर्टी है उसका बंटवारा कैसे होगा, वो प्रॉपर्टी किसको जाएगी जो मैंने वसीयत में लिखा था। अब यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रहा है एक मरे हुए बंदे से एक लिविंग बंदे के बीच। अब जिनके नाम मैंने लिखे थे प्रॉपर्टी में, उनको प्रॉपर्टी चली जाएगी मेरे मरने के बाद। तो ये लिविंग पर्सन और डेड पर्सन भी ट्रांसफ़र हो रहा है, जिस जो कि केस होता है विल का। किसका केस होता है? वसीयत के केस में क्या होता है, एक पर्सन मर जाता है और उसके मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी किसको जाती है, उसके हेयर्स को, उसके जो जिसका नाम उसने वसीयत में लिखा हो बेसिकली उसको जाती है।
तो transfer among the living person भी हो सकता है और transfer among the dead person and living person भी हो सकता है। तो जो TPA है it deals with the transfer among the living person only. जो जीवित जीते जी हम प्रॉपर्टी ट्रांसफर करते हैं ना, उससे डील करता है TPA. TPA कभी भी डेड पर्सन अर्थात विल या सक्सेशन से डील कभी नहीं करता। एक पर्सन मर जाएगा, उसकी प्रॉपर्टी फिर जिस जिसको जाएगी उससे TPA का कोई लेना देना नहीं है। Transfer of property act मतलब TPA बोलूँगा मैं, TPA मतलब Transfer of property Act, तो आप समझ लीजिएगा, उसके साथ कोई लेना देना नहीं है। अब बच्चों दो बातें आपको समझ आ गई जो मैंने आपको समझानी थी। एक तो Transfer of property में प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, एक तो आपको ये महत्वपूर्ण बात पता होनी चाहिए, पेपर में लिख कर आनी है आपने। और दूसरा ट्रांसफर अमंग लिविंग पर्सन के साथ ये डील करता है। अभी इंट्रोडक्शन देख रहे हैं हम, अभी इंट्रोडक्शन खत्म नहीं हुई। उसके बाद जो तीसरा पॉइंट आपने याद रखना है, वो आपने याद रखना है कि इस एक्ट की छोटी सी स्मॉल सी हिस्ट्री इसमें लिख सकते हो। एक्चुअली हमारे पास इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बना था, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बना था 1872 में, हमें पता है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो 1872 का बना था, ये, ये इसमें चार चीज़ों का प्रोविज़न दिया गया था। सबसे पहले सेक्शन 1 से लेकर 75 तक, दूसरा सेक्शन 76 से लेकर 123 तक, तीसरा सेक्शन 124 से लेकर 238 तक और चौथा 239 से लेकर 266 के अराउंड तक, है ना। बच्चों अगर आपको लाइट यहाँ पे पड़ रही होगी तो मैं जो बोल रहा हूँ वो वर्ड्स आप ध्यान से सुने और इसको कवर अप करें। बच्चों अगर मैं बात करूँ एक, एक से 75 तक के सेक्शंस की, ये डील करते हैं general provisions of contract, general provisions of contract. इसमें हम पढ़ते हैं कि ऑफर कैसे बनता है, एक्सेप्टेंस कैसे होती है, कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनता है, कंसिडरेशन क्या होती है, अगर कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो जाए तो क्या रेमेडी है, ये सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ते हैं। इसमें हमने आपके कॉन्ट्रैक्ट 2 में पढ़ा था, ये बेसिकली डील करता था, करता था, करता है नहीं, करता था किससे, सेल ऑफ गुड्स से, सेल ऑफ गुड्स से डील करता है। गुड्स मतलब जो मूवेबल प्रॉपर्टी है, गुड्स का मतलब क्या है यहाँ पे, मूवेबल प्रॉपर्टी से है, मूवेबल प्रॉपर्टी जैसे हमारे एप्पल हो गए, हमारा दूध हो गया, हमारा कोई भी सामान जो हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं मूवेबल। हम दुकान में जाते हैं, 100 बार जाते हैं हम सामान लेने के लिए, दाल लेने के लिए और भी कितना सामान लेते हैं, तो वो सारी मूवेबल्स में आती हैं। तो ये मूवेबल्स की सेल से डील करता था। उसके बाद 124 से 138 तक के जो सेक्शंस थे ये बेसिकली डील करते थे स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट के साथ। स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट मतलब contract of indemnity, guarantee, bailment, pledge, agency, ये 5 प्रकार के स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स थे जिससे 124 से लेके 238 तक डील करता था स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट के साथ। स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट के साथ, है ना। हमने पढ़ रखा है पहले से, डोंट वरी। ये जो प्रोविजंस थे ये बेसिकली डील करते थे, आपको पता होगा, पार्टनरशिप के साथ, पार्टनरशिप के साथ, पार्टनरशिप के साथ डील करते थे कि जब कि जब दो या दो से ज़्यादा लोग आपस में मिलकर के पार्टनरशिप फर्म बना लें तो वो पार्टनरशिप फर्म जो बनाएंगे वो कैसे रेगुलेट होगी, उसके लिए रूल्स यहाँ दिए हुए थे। तो बच्चों मैंने क्या बताया आपको कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अठारह सौ बहत्तर में बन गया था। इसके चार प्रोविजंस थे, general provisions, sale of goods के बारे में, स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट, पार्टनरशिप। इस इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कहीं भी इमूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र की बात नहीं करी थी, इमूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र की बात ही नहीं करी थी। ये इस मूवेबल प्रॉपर्टी से डील कर रहा है, ये स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट के साथ, ये पार्टनरशिप के साथ, कहीं भी इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात थी ही नहीं। तो अठारह सौ बहत्तर से लेकर अठारह सौ बयासी तक, जब तक ये नया एक्ट नहीं बना, तब तक हमारे देश में, हमारे देश में जो इमूवेबल प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र होता था, सेल आ जाएगी इसमें, gift आ जाएगी इसमें, lease आ जाएगी, exchange आ जाएगा, जो ये इमूवेबल प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र होता था ये रेगुलेट होता था on the basis of principle of equity, justice and good conscience, good conscience. इससे डील होते थे प्रोविजंस किसके, TPA के। Transfer property act नहीं बना था, TPA नहीं आया था अठारह सौ बासी में, तो अठारह सौ बहत्तर में कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आया, पर ये कंप्लीट नहीं था। वैसे तो हम सेल करते हैं वो भी कॉन्ट्रैक्ट ही बनता है, सेल में भी एक बंदा ऑफर करता है, दूसरा एक्सेप्ट करता है, कंसिडरेशन दी जाती है, वो कॉन्ट्रैक्ट ही बनता है। अगर हम exchange करते हैं वो भी कॉन्ट्रैक्ट ही होता है, ये सभी कॉन्ट्रैक्ट ही हैं। पर ये जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बना था बच्चों, इसमें कहीं भी transfer of property के बारे में, प्रॉपर्टी कौन सी, इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में नहीं बताया था। ये डील करता है जनरल प्रोविजंस के साथ, ये डील करता है स्पेशल प्रोविजंस के साथ, ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट डील करता था sale, sale of movable property के साथ और पार्टनरशिप के साथ। ये कहीं भी डील नहीं करता था सेल या किसी प्रकार की इमूवेबल प्रॉपर्टी की ट्रांजैक्शन के साथ, इमूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफर के साथ। तो इसी कारण, इसी वजह से क्या हुआ, बाद में अठारह सौ बहत्तर से लेकर बयासी तक हमारा जो इमूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र होते थे वो इक्विटी, जस्टिस, गुड कॉन्शियस के ऊपर बेस होते थे, इसके अनुसार किए जाते थे। पर बाद में एक नीड महसूस हुई कि नहीं यार, ऐसा नहीं हो सकता, हमारा भी अपना एक लॉ होना चाहिए, हमारा भी हम इमूवेबल प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करने के लिए भी एक लॉ चाहिए हमें रेगुलेट करने के लिए। तो इसीलिए फाइनली क्या हुआ, अठारह सौ बयासी में transfer of property act अठारह सौ बयासी बना और एक जुलाई अठारह सौ बयासी को इसको लागू कर दिया। ये सारी बातें आपने लिखनी है पेपर में, इंट्रोडक्शन, ये मैं आपका बेस क्लियर कर रहा हूँ। तो बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ हाथ जोड़ से विनम्र प्रार्थना है, प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर भी करें दोस्तों के साथ, और हमारे जितने भी सोशल मीडियाज़ हैं, चाहे टेलीग्राम है law With Twins नाम है हमारे टेलीग्राम पेज का, उसको फॉलो कर लें। हमारा जो इंस्टाग्राम पेज है law With Twins के नाम से पेज है, उसको फॉलो कर लें। हमारा फेसबुक पेज है, उसको फॉलो कर लें। और साथ ही साथ प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो ये सभी यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों के लिए है लेक्चर, चाहे C U, P U, K U, H P U, then C C S U, M S U, कोई भी यूनिवर्सिटी, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी, सभी के लिए एप्लीकेबल होने वाला है। तो मेरे दोस्तों, मैंने अभी तक आपको सिंपल सा बता दिया कि Transfer Property Act 1882 1 जुलाई अठारह सौ बयासी को कमेंस हो गया था। इससे पहले इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बना था अठारह सौ बहत्तर में, लेकिन वो ट्रांसफ़र ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी से डील नहीं करता था। उसमें केवल चार प्रोविजंस थे, चार मेनली उसमें पार्ट्स थे और उसमें इमूवेबल प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र की बात नहीं करी गई थी। और अठारह सौ बहत्तर से लेकर अठारह सौ बयासी तक जो ट्रांसफ़र ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी था वो on the basis of principle of good conscience, equity, justice के आधार पर ट्रांसफ़र को रेगुलेट किया जाता था। बाद में नीड महसूस करी गई और Transfer Property Act आ गया। Transfer Property Act बेसिकली दो लिविंग लोगों के बीच जो ट्रांसफ़र होती है उससे डील करती है। और प्रॉपर्टी का मतलब यहाँ पे बेसिकली इमूवेबल प्रॉपर्टी से है, पर कुछ प्रोविजंस हमारे मूवेबल प्रॉपर्टी से भी डील करते हैं, जैसे कि सेक्शन फाइव टू थर्टी सेवन हमारे provision regarding the exchange etcetera. अब बच्चों कुछ एक एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग कि एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं। Transfer of Property Act किन चीज़ों से डील करता है, TPA किन चीज़ों से डील करता है, Transfer of Property Act, इसके एग्जाम्पल क्या क्या हैं। तो बच्चों सबसे पहला एग्जाम्पल है इसका sale, sale among living person. जो भी सेल होगी, सेल किसकी, sale of immovable property, immovable, ठीक है। तो जो भी सेल होगी इमूवेबल प्रॉपर्टी की, that would be regulate by the Transfer of Property Act TPA। दो लिविंग लोगों की भी जो सेल होगी, अब आप जितनी भी प्रॉपर्टी सेल परचेज करते हो अपनी लैंड को, अपनी घर को, तो वो TPA के अंडर जो है वो रेगुलेट होती है। दूसरा एग्जाम, इसका एग्जाम्पल आ जाएगा हमारा, अ, exchange. Exchange, exchange का मतलब होता है एक चीज़ के बदले जो आप दूसरी चीज़ देते हो। फॉर एग्जांपल मैंने अपना मोबाइल फ़ोन दे दिया और किसी ने मुझे अपना कुछ, अ, और चीज़ दे दी, तो ये भी मूवेबल प्रॉपर्टी का हो, चाहे ये भी चाहे मूवेबल प्रॉपर्टी का हो चाहे इमूवेबल प्रॉपर्टी का हो, दोनों के ऊपर TPA ला, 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 लागू होगा। सेल केवल मूवेबल प्रॉपर्टी की रेगुलेट होगी TPA के अंडर, क्योंकि सॉरी सेल केवल इमूवेबल प्रॉपर्टी की रेगुलेट होगी TPA के अंडर, क्योंकि sale of im sale of movable property sale of goods act SOGA 1930 के अंडर रेगुलेट होती है। बच्चों की बात आपको बताना भूल गया कि आपको पता है, वैसे ये बात बताना तो क्या आपको पता भी है कि जो मैंने आपको इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का section 76 to 123 sale of goods के प्रोविजन बताए ना, बाद में इनको ख़त्म कर दिया था 1930 में, फिर सेल ऑफ गुड्स एक्ट बन गया था 1930 में। और जो पार्टनरशिप के प्रोविजन मैंने बताए थे सेक्शन 239 टू 266, इनको ख़त्म करके 1932 में पार्टनरशिप एक्ट बना दिया गया था। तो ये अब इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पार्ट नहीं है, ना तो 76 से लेकर से लेकर 123 तक के सेक्शन और ना ही two thirty, two thirty nine से लेकर 266 के प्रोविज़न। लेकिन जब कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बना था उस टाइम पे ये सारा एक्ट ऐसे था, तो मैंने उस टाइम आपको पूरा बताया कि कैसे एक्ट बना हुआ था। तो जो एक्स, जो सेल की बात की जाती है इमूवेबल प्रॉपर्टी की लिविंग पर्सन के बीच, वो डील करता है हमारा TPA, लेकिन sale of movable property deal करता है सोगा। पहले 76 टू 123 इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के प्रोविजन थे, बाद में इनको हटा दिया गया, अब सेल ऑफ गुड्स एक्ट बन गया, सोगा बोलते हैं इसको, सेल ऑफ गुड्स एक्ट सोगा, इससे डील करता है। exchange, जैसे फॉर एग्जांपल दो लिविंग पर्सन के बीच exchange हो रही है प्रॉपर्टी, तो कौन इससे, कौन इसको रेगुलेट करेगा? Transfer of property act ही रेगुलेट करेगा। उसके बाद आ, आ गया था lease, lease of immovable property. जो भी आप इमूवेबल प्रॉपर्टी को लीज पर दोगे, लीज का मतलब होता है जैसे रेंट पे हम प्रॉपर्टी देते हैं ना, 20 साल के लिए प्रॉपर्टी किसी को रेंट पे दे दी, आपको रेंट मिल रहा है, बंदे को प्रॉपर्टी मिल गई, कुछ भी काम करने के लिए, वो लीज होती है। तो जब लीज पे प्रॉपर्टी दी जाती है तो वो TPA के अनुसार ही दी जाती है बच्चों, ये बात आपने याद रखनी है। चौथा mortgage. mortgage का मतलब होता है जब आप प्रॉपर्टी जो है वो किसी को इमूवेबल प्रॉपर्टी, बेसिकली ये भी इमूवेबल प्रॉपर्टी से ही डील करेगा, ठीक है, mortgage भी इमूवेबल प्रॉपर्टी से डील करेगा। तो जब आप अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी किसी को देते हो और उसके बदले आपको पैसा मिलता है, अर्थात आप अपनी प्रॉपर्टी को एज ए सिक्योरिटी किसी को देते हो, तो वो भी किसके अंदर डील होगा? Transfer of property act के अंदर ही डील होगा। लास्ट आता है बच्चों हमारा gift. तो आप जब अपनी प्रॉपर्टी किसी को gift करते हो और लिविंग पर्सन हो आप, बेसिकली ये सारे ट्रांसफ़र जो हो रहे हैं वो दो लिविंग लोगों के बीच हो रहे हैं। अगर एक पर्सन मर गया है और दूसरा जीवित है और मरे हुए पर्सन से प्रॉपर्टी जीवित को जा रही है तो TPA रेगुलेट नहीं करता। ऑपरेशन ऑफ लॉ के जरिए प्रॉपर्टी जा रही है किसी को, TPA रेगुलेट नहीं करता। ऑपरेशन ऑफ लॉ मतलब जैसे किसी का केस चला हुआ है और फिर कोर्ट ने बोला इसकी प्रॉपर्टी जब्त करके इसको दे दो या इसको सेल करके इसको दे दो, तो जब ऑपरेशन ऑफ लॉ के जरिए प्रॉपर्टी ट्रांसफर होगी तो वो TPA के अंडर नहीं आएगी। लॉ खुद प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहा है, TPA के अंडर नहीं आएगी। TPA के अंडर दो लिविंग लोगों के बीच sale, exchange, lease, mortgage, gift के माध्यम से जब प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर जाती है वो आती है, तो ये इसके एग्जाम्पल्स हो गए। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। अब अगले लेक्चर में देखेंगे इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है और साथ में फिर देखेंगे इस एक्ट का स्कोप क्या है। अगले लेक्चर में दोनों कवर कर लेंगे। इससे पहले मेरे दोस्तों मैं आपको बता दूं, हम लोग आपको रेगुलर लेक्चर भी देते हैं ऑनलाइन ट्यूशन के माध्यम से, कोचिंग के माध्यम से। तो अगर आपको Transfer of Property Act का पूरा एक इंटायर लेक्चर चाहिए, क्योंकि ये मैं कुछ एक लेक्चर बनाऊंगा, पर अगर आपको TPA A to Z पूरा पढ़ना है अपने एलएलबी एग्जाम्स के लिए, बीए एलएलबी एग्जाम्स के लिए, या अपने आप ने आप कोई तैयारी कर रहे हो, आपको बेसिक क्लियर करना है, तो आप हमारे WhatsApp number nine eight one six four nine double two seven six या फिर nine eight one six six three four two seven six seven six, आप इन नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और आप हमसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि कैसे आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। अगर लाइव क्लास होगी तो आपको लाइव देंगे, अगर रिकॉर्डेड होगी तो आपको रिकॉर्डेड भी देंगे। और साथ ही हमारी एप्लीकेशन, पर्सनल एप्लीकेशन डेवलप हो रही है, जल्दी ही पंद्रह बीस दिन में वो डेवलप हो जाएगी, उसमें आपको सारे लेक्चर मिलेंगे। जो पेड होंगे वो पेड मिलेंगे, जो फ्री होंगे वो फ्री मिलेंगे। तो प्लीज़ आप हमारा साथ दें और हमारे साथ ऐसे ही बने रहें। Thank you very much, keep supporting us.